आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ दम आलू की बहुत ही बढ़िया सब्ज़ी। जैसे कि आप देख सकते हैं ग्रेवी और इस आलू को बहुत बढ़िया घर पे बन के तैयार हो सकती है। आपको बाहर से लाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। घर पे ही जब इतनी बढ़िया dum aloo बन के तैयार हो जाएगी तो बाहर से लाने की क्या ज़रूरत है। पास से आपको दिखाती हूँ, ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है देखने में, खाने में बहुत ही बढ़िया लगेगा। आप इसको पूरा फॉलो करिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे मैंने उबले हुए आलू लिए हैं, बेबी पटेटोज़ लिए हैं यहाँ पे, और उबाल के मैंने इनको छील लिया है। तो ये देखिए इस तरीके से ना एक फॉक लेंगे और यहाँ पे इसके बीच में ना हम छेद कर लेंगे सारे साइड से, ताकि जब इसको बनाएं तो मसाले इसके अंदर तक चले जाएं। तो सारे आलूओं में इसी तरह से हम पिक कर लेते हैं। अब यहाँ पे देखिए ये जो दो, एक दो बड़े आलू है थोड़े से, इसको मैं बीच में से कट कर ले रही हूँ। अगर आपको बेबी पटैटो नहीं मिल रहा है ना तो आप बड़े आलू को भी ऐसे काट के बना सकते हैं। अब मिक्सर जार में दो टमाटर डालेंगे, दो हरी मिर्च डाल देंगे और इसी के साथ आधा इंच मैंने लहसुन लिया है वो डाल देंगे, और इसी अदरक लिया है सॉरी, और यहाँ पे छः से सात मैंने यहाँ पे लहसुन लिया है, दस से बारह काजू लिए हैं, इनका पेस्ट यहाँ बना के तैयार कर लिया है मैंने। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ कढ़ाई में चार बड़े चम्मच सरसों का तेल। तेल जब गर्म हो जाएगा ना तो यहाँ पे जो हमने आलू लिए हैं ना वो सारे आलू हम इसमें डाल देंगे और इसको ना हमें गोल्डन ब्राउन होने तक इसको अच्छे से ना भून लेना है। तो बस यहाँ पे इसको भून लेती हूँ एक अच्छा सा कलर आने तक, ताकि इसे करने से ना सब्ज़ी बहुत बढ़िया बनेगी। तो यहाँ पे देखिए आलू भी जो है अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं, तो इनको अब निकाल लेते हैं। तो मैं निकाल लेती हूँ इनको। देखिए कितने बढ़िया यहाँ पे गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, तो इनको निकाल लेते हैं। और ये जो तेल अब बच रहा है ना, इसी तेल में हम थोड़ी सी जो है थोड़ा सा और तेल मिला के इसमें सब्ज़ी बनाएंगे। अब यहाँ मैंने कुछ साबुत मसाले लिए हैं, जैसे जीरा है और यहाँ पे काली मिर्च है, साबुत यहाँ पे तेज़पत्ता है, साबुत दालचीनी है, दो इलायची है छोटी, एक काली इलायची है, और थोड़ा सा यहाँ पे मैंने जावित्री ली है। यहाँ पे थोड़ा सा इसको भून लिया। अब इसमें डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच यहाँ पे हींग डाल देंगे। हींग डाइजेशन के लिए बहुत बढ़िया होती है और सब्जी में फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है। अब दो बारीक मैंने यहाँ पे लिया है प्याज, काट लिया है बारीक बारीक एकदम। तो यहाँ पे डालने के बाद इसको थोड़ा सा कलर चेंज होने तक हम भुनेंगे। तो प्याज को हम लगातार चलाते हुए एक अच्छा सा कलर आने तक भून लेते हैं। तो यहाँ मैं इसको भून लेती हूँ। और जो हमने टमाटर जो अभी पेस्ट बना के रखा है ना, वो अब इसमें आ गई है डालने की बारी। तो प्याज का देखिए कलर चेंज हो चुका है और ये जो हमने पीसा है मसाला टमाटर वाला, ये सारा इसमें अब डाल देंगे। तो डाल देते हैं इसमें सारा मसाला और मिक्सर जार में हम थोड़ा सा पानी डाल के भी सारा जो मसाला है ना वो निकाल लेंगे। तो पहले सारा मसाला मैंने यहाँ निकाल लिया। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब जब अच्छे से यहाँ पे हम मिक्स करेंगे टमाटर वाले मसाले को, तो इसमें फिर अब कुछ और भी सूखे जो मसाले हैं वो जाएंगे यहाँ पे। और थोड़ा सा पानी मैं डाल दे रही हूँ ताकि मसाला जो है ना वो जले नहीं। तो बस यहाँ पे डाल दिया मैंने थोड़ा सा पानी और फिर से एक बार इसको मिक्स कर लेते हैं।
ताकि मसाला जले नहीं। अब यहाँ पे हम मिला लेते हैं कुछ मसाले। तो अब ये मैं यहाँ पे मिक्स कर चुकी हूँ। अब इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर जाएगा, डेढ़ चम्मच यहाँ पे मिर्ची पाउडर जाएगा, मिर्ची आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर जाएगा और इसी के साथ जाएगा यहाँ पे नमक स्वाद के अनुसार। दही है तो थोड़ा नमक थोड़ा सा ज़्यादा रखेंगे यहाँ पे। तो बस यहाँ पे फिर से अच्छे से मिक्स करेंगे और अच्छे से मिक्स करने के बाद देखिए ग्रेवी का अच्छा सा कलर लाने के लिए इसमें डाल दूँगी मैं एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। तो यहाँ पे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाल देते हैं। ये देखिए इससे ग्रेवी का कलर जो है ना बहुत बढ़िया आ जाएगा। ये तीखी नहीं होती है, ये कलर लाने के लिए डाला जाता है। अक्सर रेस्टोरेंट या ढाबा में जब भी आप खाते हैं ना सब्जी का कलर इसी से बहुत बढ़िया निखरता है। तो बस यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लिया, थोड़ा सा और पानी डाल दिया ताकि मसाला जले नहीं। अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको मिक्स करने के बाद ना हम ढक के पकाएंगे जब तक मसाला तेल ना छोड़ दे। तो यहाँ पे इसको मैं अच्छे से मिक्स कर रही हूँ और अब इसको ना मैं ढक के पकाऊंगी। आ, मसाला जब तक तेल ना छोड़ दे। देखिए मसाले ने तेल जो है ना ऊपर तक आ गया है, बहुत बढ़िया से मसाला जो है ना भुन गया है। एक बार फिर से इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। देख सकते हैं तेल पूरा ऊपर की तरफ दिख रहा है। अब इसमें डाल दूंगी इस समय मैं चार बड़े चम्मच दही, अच्छी सी फेटी हुई दही मैंने रखी है और इस टाइम फ्लेम हम एकदम लो पे रखेंगे। तो बस यहाँ पे अच्छे से अब इसको मिक्स करेंगे, जब तक दही अच्छे से ना मिल जाए इसमें तब तक मिक्स करना है इसमें और फ्लेम को एकदम लो पे रखना है। अगर आपने तेज़ पे रखा तो दही मसाले में ही फट जाएगी और मसाला ख़राब हो जाएगा। तो अच्छे से मिक्स कर लेना है दही को और उसके बाद फिर से इसको एक मिनट के लिए ढक के पकाया मैंने और देखिए कितना बढ़िया मसाले का कलर जो है ना वो आ गया है। अब यहाँ पे देखिए इसको फिर से अच्छे से मिक्स करेंगे और यहाँ पे अब जो आलू हमने भून के रखा है ना वो अब इसमें डालने की बारी आ गई है। तो बस अब वो आलू इसमें डालेंगे और उसको थोड़ा सा पकाएंगे। तो आलू उबालते समय मैंने आलू को बहुत ज़्यादा नहीं उबाला था, थोड़ा सा मैंने कच्चा रहने दिया था। अब यहाँ पे देखिए इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। लगभग 80% मैंने इसको बॉईल किया था ताकि जब उसको हम फ्राई करें तो जो उसकी कसर है वो फ्राई में पूरी हो जाए। अगर आप पहले ही उसको उबाल देंगे ज़्यादा ना तो जब आप उसको प्रिक करेंगे ना, इसके अंदर जब छेद करने लगेंगे तो वो टूट जाएंगे आलू। अब ढक के पकाया मैंने ताकि जो आलू है ना वो भी मसाले में अच्छे से घुल जाए, मिल जाए अच्छे तरीके से, मसाला अंदर तक चले जाए आलू के। अब यहाँ पे एक चम्मच कसूरी मेथी जो है मैं वो डाल रही हूँ अच्छे से मिक्स करके और उसी के साथ एक छोटा चम्मच मैं गरम मसाला का डाल रही हूँ। ये बिल्कुल छोटा वाला चम्मच है तो इसीलिए मैं यहाँ पे इसको आपको लग रहा होगा दो चम्मच है, लेकिन ये बिल्कुल छोटा वाला चम्मच है। तो यहाँ में एक चम्मच जो है गरम मसाला ही मैंने डाल दिया लास्ट में। बस अब एक बार फिर से इसको ढक के पका लेंगे और यहाँ पे हमारे जो dum aloo है ना जो वो बन के तैयार हो जाएंगे। तो बस यहाँ पे इसको मैं ढक के एक बार पकने देती हूँ और देखिए अब यहाँ पे dum aloo जो है ना बन के तैयार है। चलिए इसको फटाफट से सर्व करते हैं। तो यहाँ पे देखिए इसको सर्व कर रही हूँ और मैं इतना बढ़िया इसमें कलर आया है सब्जी का, देखिए कितनी बढ़िया ग्रेवी बन के तैयार हुई है और आलू भी एकदम बढ़िया से अच्छे से जो है पक गए हैं। तो आप भी इस रेसिपी को घर पे ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी। इस तरह से बनाएंगे तो बाहर से लाना बिल्कुल ही भूल जाएंगे। यहाँ पे देखिए इसको एकदम बहुत बढ़िया लग रहा है देखने में, तो सोचिए जब इतना बढ़िया देखने में लग रहा है तो खाने में कितना अच्छा होगा। तो चलिए फिर, अगर आपका कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल then bye.